अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं? चलें एक और end to end project बनाते हैं machine learning के बेस पे, flask को यूज़ करते हुए एक फाइनल वेब ऐप को बनाते हैं जिसमें हम एक बिल की बेस पे रेस्टोरेंट के अंदर जितने लोग खाना खाने गए उन दो फैक्टर्स या फीचर्स की बेस पे हम टिप को predict करेंगे कि वो कितनी टिप देंगे। तो ਜਿਹੜੇ ਹੋਟਲ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਇਸ ऐप ਦੇ ਨਾਲ। Let's try and start with it. मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ। ये पाँच नंबर फोल्डर मैंने बना लिया है, सारे के सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। And now I can show you कि ये किस तरीके से काम करेगी। ये ऐप को मैं रन करता हूँ, रन करने के बाद मैं इसको यहाँ से दोबारा से रन करता हूँ। एट the end हमारे पास कुछ इस तरीके से ऐप बनेगी। टोटल बिल फॉर एग्जांपल किसी का पैंसठ डॉलर बना है और तीन लोग थे, तो इनकी टिप कितनी है जनाबे वाला, तकरीबन साठ डॉलर बनी है, ठीक है, बेस्ड ऑन the data जो हमारे पास है। कैलकुलेट अगेन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे मैं लिखता हूँ पैंतालीस और एक बंदा है, इसने टिप कितनी दी होगी, चार इशारिया बानवे डॉलर। कैलकुलेट अगेन करते हैं। आपने एक चीज़ नोट की कि ये हमारा पहला पेज है। जैसे मैं यहाँ पे पैंतालीस लिखता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ चार लोग। जब मैं इसे कैलकुलेट टिप करता हूँ, you see के हमारे पास एक नया पेज आ जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि ये हमारा पहला पेज है index dot H T M L. जो नया पेज है ये हमारे पास रिजल्ट्स का पेज है। तो ये दो चीज़ें हैं, जब आप डिफरेंट पेजेस बनाएंगे तब आपको समझ आएगी कि पेज कैसे ऐड करते हैं। और इसी वजह से इस ऐप को मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, क्योंकि आप मल्टीपल पेजेस की ऐप्स भी बना सकते हैं based on the first page जो हमारे पास index dot H T M L का होता है। इस ऐप पे मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेने वाला, अब आपको मैं दिखाता हूँ कि इसकी coding कैसे होगी। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले आपके पास ऐप डॉट पाई है, टेम्पलेट के अंदर इंडेक्स एच टी एम एल है जो मेन आपका फ्रंट एंड है, ठीक है। और इसके बाद ये आपके पास रिजल्ट्स आपके पास आ जाता है और ये आपके पास कुछ इस तरीके से काम करेगा, ठीक है। सो हमारे पास आ, इसके अंदर बूटस्ट्रैप सी एस एस भी यूज़ हुई है and there are many other languages जो हमने एच टी एम एल के साथ यूज़ की हैं। You can actually see that. और आजकल मुश्किल ही नहीं है चैट जी पी टी को यूज़ करके आप ये दोनों पेजेस बना सकते हैं। Then you have app dot py, लेकिन उससे भी पहले आपका मॉडल है और ये मॉडल की डॉट पाई फाइल मैंने इस वजह से बनाई है because now I am gonna show you किस तरीके से ये काम करता है। मैंने ये चार की चार लाइब्रेरीज मंगवाई, ठीक है, और सी बॉर्न पांडास साइकिट लर्न के अंदर से हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया, लीनियर रिग्रेशन मंगवा ली, एंड then हमने लोड किया अपना डेटा सेट, टिप्स का डेटा जो ऑनलाइन मौजूद है सी बॉर्न के अंदर, हमने वही डेटा सेट यहाँ पे लोड कर लिया because we want to see कि किस तरीके से इस टिप को हम predict कर सकते हैं। Then हमने क्या किया, एक्स और वाई, एक्स में हमने दो फीचर रखे, पिछली ऐप में एक फीचर था, यहाँ पे दो हैं, और हम वाई में एक ही फीचर को predict करें which is a kind of regression problem, क्योंकि तीनों हमारे पास इंटीजर्स हैं। Then हमने ट्रेन टेस्ट स्प्लिट किया यहाँ पे और एटी ट्वेंटी की रेशो रखी। हमने मॉडल लीनियर रिग्रेशन ही लगाया, ऑब्वियसली जब एक्स के अंदर मल्टीपल चीज़ें हैं तो ये मल्टी लीनियर रिग्रेशन मॉडल हमारे पास हो गया। Then हमने मॉडल को सेव किया इस नाम के अंदर और फिर हमने उसको प्रिंट किया कि मॉडल जो है हमारे पास सेव हो चुका है। अब इसको टर्मिनल के अंदर जब आप रन करते हैं तो पहले तो मैं ये टिप प्रेडिक्टर वाली मॉडल को कैंसिल करता हूँ। यहाँ पे आप टर्मिनल के अंदर लिखेंगे फॉर एग्जांपल python और इसके अंदर मॉडल डॉट पाई। जैसे मैं उसे रन करता हूँ यू विल सी एन ये प्रेडिक्टेड मॉडल यहाँ पे आ गया और यहाँ पे लिखा आ गया मॉडल हैज़ बिन सेव्ड। हमारा इतना ही काम है सिर्फ मॉडल को लेके आने का। और ये मॉडल जितना भी हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर पढ़ा है कि मॉडल को ऑप्टिमाइज़ करें, मॉडल बहुत अच्छा होना चाहिए, मॉडल की एक्यूरेसी क्या होती है, फलां क्या होती है, फलां क्या होती है, वो सारे का सारा पिछला सीन है। आपके पास बेस्ट मॉडल सेलेक्ट करके यहाँ पे सेव होना चाहिए। मेन चीज़ ये है। मैं यहाँ पे इतना टाइम नहीं लगा रहा कि मल्टी लीनियर रिग्रेशन क्या है, सिंगल क्या है, फलां फलां फलां। आपके जो लास्ट पिकल का मॉडल है, best hyper parameter tuned model होगा तो उतनी अच्छी एक्यूरेसी आएगी, और इसी वजह से इसको Machine Learning की ऐप को एक्यूरेसी पे डिपेंडेंट हम बोलते हैं। तो मैं स्क्रीन दोबारा से शेयर करता हूँ। हमने मॉडल बना लिया, ऐप डॉट पाई के अंदर हम जाते हैं। सिंपली हमने क्या किया, ये तीन चार लाइब्रेरीज हमने इंपोर्ट की और यहाँ पे हमने अपनी flask की ऐप को चलाया, स्टार्ट किया। मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ। देन मॉडल के अंदर हमने जॉब लिब से ही प्रेडिक्ट, जो टिप प्रेडिक्टर मॉडल है उसे ले आए और हमने गेट और पोस्ट, हमने दो चीज़ें दोबारा से चलाई। गेट का मतलब क्या है कि यूज़र जो हमें देता है, पोस्ट का मतलब क्या है कि जो हम बाद में उसके अंदर प्रेडिक्ट करके उसे दे रहे होते हैं। या आप ये समझ लें कि रिक्वेस्ट मेथड है और हमारे पास दूसरा जो है वो प्रिंट मेथड आप कह लें। If request dot method is post, तो आपने क्या करना है, रिक्वेस्ट फॉर्म के अंदर टोटल बिल और साइज लेना है, ठीक है। क्रिएट द फीचर एरे, और हमने फीचर एरे उन, उन दो इनपुट्स की बेस पे, जैसे हम स्ट्रीमलिट की इनपुट लेते होते थे यूज़र से, वैसे हमने इनपुट ली है और उन दोनों इनपुट को हमने डिफरेंट किस्म की, अ, फीचर्स और prediction के अंदर चेंज कर दिया। Return render template results dot H T M L, जिसके अंदर हमने prediction राउंड करके इस तरीके से उसको प्रिंट कर देना। And then at the end we have to return render template जिसका index dot H T M L है, और यहाँ पे हमने हमारी ऐप जो है ख़त्म हो गई। यानी कि हमने सिर्फ प्रिडिक्ट का फंक्शन लगाना है और यूज़र इनपुट लेनी है, क्योंकि हमारे पास मॉडल ट्रेन है, एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन। तो इसका मतलब यह है कि अगर मॉडल ट्रेन है तो आपका काम तो बहुत आसान हो गया। जितने फीचर्स हैं आपने उतनी इनपुट लेनी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे टोटल अंडरस्कोर बिल लिया है, तो मैं रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म, जैसे यहाँ पे रिक्वेस्ट डॉट फॉर्म हमने दो लिए हैं तो इस वजह से लिए हैं क्योंकि हमारे दो फीचर थे। अगर मल्टीपल फीचर होंगे then we will have different request forms. यहाँ पे ऐप हमारी बन गई। इसके बाद जो टेम्पलेट्स के अंदर इंडेक्स एच टी एम एल है, इसके अंदर मैं आपको लेके चलता हूँ। यहाँ पे आप जो टोटल बिल और डिफरेंट चीज़ें जो आपने वहाँ पे पहले लिखी हुई हैं अपने, अ, जो ऐप है उसके अंदर, उसकी बेस पे ये सारे के सारा काम करेगा। And at the end you can see कि आपके पास एक index dot H T M L है, दूसरा results dot H T M L है। ये दो आपके पास, अ, डिफरेंट किस्म की जो हैं ये एच टी एम एल बन रही हैं। अब ऐप डॉट पाई के अंदर अगर आप गौर करें तो हमारे पास कुछ ज़्यादा मुश्किल चीज़ नहीं है। यहाँ पे हमारे पास मॉडल आ गया और results dot H T M L के अंदर हमारी क्या आएगी, prediction आएगी। Index dot H T M L हमारा मेन पेज होगा। सो यहाँ पे ये दोनों एच टी एम एल फाइल को हमने एक दूसरे के साथ लिंक कर दिया, यानी कि जैसे ये वाला फंक्शन प्रिडिक्ट के ऊपर लोग क्लिक करें, फ़ौरन से हमारे पास क्या हो, नया results dot H T M L page open हो जाए। सिंपली वही किया है। एट द एंड हमारे पास ऐप क्या कहती है, मैं ऐप को दोबारा से रन करता हूँ। यहाँ पे आते हैं वापस और इसके अंदर हम python ऐप डॉट पाई को रन करते हैं। यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ जनाब अपनी रिक्वेस्टेड यू आर एल के ऊपर इस जगह पे, and here you can see 45, दो लोग हैं। कैलकुलेट टिप करें तो this is 5.19 and this is how you can actually implement and deploy your model. Obviously deploy locally मैंने बात की है, लेकिन हम इसको क्लाउड पे भी देखेंगे आने वाले दिनों के अंदर। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया ना, मज़ा आया ना ए टू जी मॉडल को प्रिडिक्ट करके बना के सब कुछ करने का। अब आपकी जिम्मेदारी क्या है कि आपने इसी तरीके से 2-3 ऐप्स बनानी है और उन ऐप्स को end to End development के थ्रू बनाना है। एच टी एम एल भी सीखनी है खुद ब खुद और आपने एच टी एम एल के थ्रू डिफरेंट किस्म के पेजेस बनाने हैं। मैंने 2 बनाए हैं, आप 2 से ज़्यादा बनाएंगे। इसी के साथ अगर आपको पसंद आया लेक्चर तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। ये थोड़ी सी अस्तबाजी आपके लिए मैं इस वजह से चला रहा हूँ ताकि आप फोकस करके स्क्रीन को देख सकें। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। ये लास्ट सेलिब्रेशन है क्योंकि आज हमने एंड टू एंड छोटा सा प्रोजेक्ट बनाया। I know जिसको आता है उसके लिए छोटा है, जिसको नहीं आता उसके लिए तो बला चीज़ है, ये कैसे बन गया। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।